हैलो दोस्तों, सो आज के Video में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, अगर Google Search Console में आपका जो पोस्ट है वो इंडेक्स नहीं हो रहा है तो किस कारण से हो रहा है, और Google Search Console में अगर आपको एरर मिल रहा है जैसे कि sitemap could not fetch या फिर आपका जनरल HTTP error या फिर site not could not be read, इस तरह का, का जो भी एरर आता है जिसके कारण से आपका कोई भी वेब स्टोरी हो गया या फिर पोस्ट हो गया जो कि मतलब आप सबमिट कर रहे हैं पर वहाँ पर इंडेक्स बिल्कुल नहीं हो रहा है, दो तीन दो तीन दिन लग जा रहा है या फिर वन वीक लग जा रहा है, वहाँ पे इंडेक्स बिल्कुल नहीं हो रहा है। तो ऐसे में क्या होगा, आप तो वेब स्टोरी पब्लिश करते रहोगे या फिर पोस्ट पब्लिश करते रहोगे, आप सोचोगे कि ऑटोमेटिक हो जाएगा या फिर कुछ और रीजन से ये बंद है, दो चार दिन या हफ्ता दिन में खुद ब खुद हो जाएगा। तो ऐसा खुद नहीं होगा, आपको खुद करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे साइट sitemap जो है आपका रीड नहीं कर रहा है, और जब तक sitemap रीड नहीं करेगा सर्च कंसोल तब तक क्या होगा कि आपका कोई भी वेब स्टोरी हो गया, पोस्ट हो गया, इंडेक्सिंग नहीं होगा। तो ये ये भी एक रीज़न होता है जहाँ पे लोग जो है 200-300 वेब स्टोरी पब्लिश कर दे रहे हैं, पर उनको पता नहीं रहता कि उनमें जो मैक्सिमम वेब स्टोरी जो अभी तक गूगल में इंडेक्स ही नहीं हुआ है। तो जब तक इंडेक्स नहीं होगा तब तक उसमें ट्रैफिक कैसे आएगा, डिस्कवर कैसे एनेबल होगा। तो आप भी एक बार अपना वेब स्टोरी चेक कर सकते हैं कि वो इंडेक्स है या नहीं है। तो वो सारा चीज़ मैं आपको इस Video में कवर करूँगा। जैसे कि मैंने कल लाइव सेशन लिया था, वहाँ पर मैक्सिमम यूज़र जो है मुझसे यही क्वेश्चन पूछा कि सर इंडेक्स नहीं हो रहा है, sitemap could not fetch आ रहा है, तो और इंस्टा में और कमेंट भी बहुत सारा हमारा आ रहा है। तो मैं स्पेशली उन लोगों के लिए ये Video बना कर आया हूँ जिनका ये इंडेक्सिंग वगैरह का इशू चल रहा है। तो इसी तरह आपका भी अगर कोई क्वेरी है तो आप मुझे इंस्टा में पूछ सकते हो, मैं लाइव सेशन भी लेता हूँ तो वहाँ भी आप कमेंट कर सकते हो, तो उसके ऊपर भी मैं Video बना दूंगा। तो दोस्तों उसके लिए चैनल को जल्दी से जाके आप सब्सक्राइब कर दीजिए और Video पूरा देख के उसे लाइक जरूर करिएगा। तो चलिए Video को शुरू करते हैं। सो, यहाँ पे Google Search Console मैंने खोल लिया, ये मेरा एक क्लाइंट का वेबसाइट है जहाँ पे एरर मिल रहा है, तो उसी को मैं सॉल्व करके आप लोग को दिखाऊंगा कि क्या क्या चीज़ से आप उसे सॉल्व कर सकते हो। तो यहाँ पे देख लीजिए, एक मैं वेब स्टोरी का यहाँ पे यूआरएल देख रहा हूँ, ये वन वीक पहले वेब स्टोरी पब्लिश हुआ था। तो ये जो वेब स्टोरी अभी तक इंडेक्स नहीं हुआ, इसको रिक्वेस्ट इंडेक्सिंग दो तीन बार किया, गूगल एपीआई में भी इसको सबमिट किया गया, फिर भी जो है इंडेक्स नहीं हुआ है। तो इसमें क्या क्या रीज़न हो सकता है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। यहाँ पे दो तीन वेब स्टोरी और है और ऐसे और भी बहुत सारे वेब स्टोरी जो अभी तक गूगल में इंडेक्स नहीं हुआ। तो जब तक इंडेक्स नहीं होगा तब तक क्या है कि ट्रैफिक और डिस्कवर का तो कोई चांस ही नहीं बनता है। पहले यहाँ पे इंडेक्स होना पड़ेगा, सब कुछ वैलिड होना पड़ेगा। यहाँ पे जो भी आप देख लीजिए, यहाँ पे AMP ऑप्शन आ रहा है, तो AMP जो है यहाँ पे इनवैलिड, मतलब ये यहाँ पे जीरो ही रहना पड़ेगा। यहाँ पे अगर एक दो आ जाता है तो वहाँ पे क्या होगा, यहाँ कुछ पेजेस का आपका एरर हो सकता है, तो उसे सॉल्व करना पड़ेगा। तो फिलहाल ये जो रीज़न है जो इंडेक्सिंग नहीं हो रहा है वो किस लिए हो रहा है, आप सबसे पहले अपना sitemap को चेक करिए। तो sitemap में यहाँ पे देखिए, जैसे कि ये गूगल न्यूज़ वाला है तो ये सक्सेस है, ओके है, पर ये sitemap इंडेक्सिंग जो है could not fetch, तो इसे हम लोग को सही करना होगा। जब तक ये सही नहीं होगा तब तक आपका एक भी पोस्ट और एक भी वेब स्टोरी जो है इंडेक्स नहीं होगा, गूगल में शो ही नहीं करेगा बिल्कुल भी। तो यहाँ पे देखिए जीरो URL दिख रहा है, आपका जितना भी वेब स्टोरी और पोस्ट रहता है उस वो यहाँ पे शो करता है कितना यूआरएल आपके वेबसाइट में है। तो पेजेस, वेब स्टोरी और पोस्ट, उनका जो यूआरएल यहाँ पे शो करेगा। पर यहाँ पे क्या है कि ये sitemap को रीड नहीं कर पा रहा है। तो सर्च कंसोल अगर sitemap को रीड नहीं कर पा रहे तो उस केस में आप क्या करोगे, उस केस में आपको क्या करना है, सबसे पहले आप वर्डप्रेस में चले जाइए। वर्डप्रेस में जाकर आप यहाँ पे अगर रैंक मैथ आप यूज कर रहे हैं, तो मैं रैंक मैथ के बारे में बता रहा हूँ। अगर आप योस्ट एसईओ या फिर और भी कोई साइट मैप का प्लगइन्स यूज कर रहे हैं तो उस प्लगइन्स में आप साइट मैप सेटिंग आप चेक कर सकते हैं कि सही है या नहीं है। क्या पता आप रैंक मैथ में कुछ इशू हो या फिर उस प्लगइन्स में कुछ इशू हो जिससे साइट मैप जो है आपका वेबसाइट का कुछ एरर आ, चु, आ चुका है जो इंडेक्स नहीं हो रहा है सर्च कंसोल में। तो उसके लिए आप साइट मैप आपका वेबसाइट का खुल रहा है या नहीं खुल रहा है वो देखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे देखिए ये मैंने अपना वेबसाइट खोल लिया और यहाँ पे आपका जो वेबसाइट है, जो डोमेन नेम है, उसके बाद आपको क्या करना है, स्लैश दे के sitemap underscore indexing dot X M L इसको आप एंटर करिए। एंटर करने के बाद आप देखिए कि ये खुल रहा है या नहीं खुल रहा है। तो ये मेरा जो है यहाँ पे खुल रहा है। उसके बाद आपको क्या करना है, जो पोस्ट वाला सेक्शन है, जो पोस्ट वाला साइट मैप है उसको क्लिक करिए। उसको क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आप यूआरएल जो है आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे टोटल मेरा 56 यूआरएल आ रहा है। मेरा जो साइट है उस साइट में जो है साइट मैप जो है प्रॉपर्ली वहाँ पे ओके है, वहाँ पे कोई इशू नहीं है। अगर यहाँ पे कोई इशू होता है तो आपको क्या करना होगा, आप रैंक मैथ प्लगइन अगर यूज करते हैं तो वहाँ पे आप पोस्ट सेक्शन में जाइए। पोस्ट सेक्शन में यहाँ जो साइट मैप का यहाँ पे दिख रहा है तो इसे आप क्लिक करके एक बार चेक कर लीजिए ये ओपन हो रहा है या नहीं। अगर ओपन हो रहा है, सब कुछ सही है तो सही है। उसके बाद यहाँ पे देखिए इंक्लूड साइट मैप, ये जो है हमेशा ऑन होना पड़ेगा। ये अगर ऑन रहेगा तभी आपका साइट मैप जो है जनरेट होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो पोस्ट पेजेस ये दो जगह ऑन होना पड़ेगा और वेब स्टोरी का ये ऑन होना पड़ेगा। ये तीनों जगह ये जो ऑप्शन है ये ऑन होना पड़ेगा। उसके बाद कैटेगरी टैग ये सब ज़रूरत नहीं पड़ता है, यहाँ पे आप ऑफ ही रखिए। तो पोस्ट सेक्शन में जाता हूँ। यहाँ पे और एक काम क्या करना है आपको, जैसे जनरल में आप जाइए तो यहाँ पे देखिए 200 लिखा हुआ है, इसे आप कम कर दीजिए थोड़ा, लगभग 190 तक ले आइए। Maximum number of link इस साइट मैप, तो यहाँ पे 190 डालिए। उसके बाद आपको क्या करना है, बाकी का कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आप इसे सेव सेव चेंजेस में आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे कि ये साइट मैप है पोस्ट का, तो ये साइट मैप पोस्ट का है और जनरल में देखिए कंप्लीट ये साइट मैप दिखा रहा है। तो इस साइट मैप को एक बार मैं ओपन करता हूँ। तो यहाँ पे आप इस यूआरएल को कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद में आपको क्या करना है, आप सर्च कंसोल में चले जाइए। सर्च कंसोल में जाने के बाद सिंपली यहाँ पे देखिए थ्री डॉट का ऑप्शन मिल रहा है, तो यहाँ पे जाके इसे रिमूव साइट मैप करिए। तो ये जो है आपका प्रॉपर्टी जो है साइट मैप का कंप्लीट है, रिमूव हो गया। न्यूज़ वाला आप रहने दीजिए, अगर आप न्यूज़ आर्टिकल डालते हैं तो ये रहने दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, दोबारा से आपको यहाँ पे add a new site map, वहाँ पे जाके आपको यूआरएल को पेस्ट करना है। तो ये देखिए यहाँ पे पहले आपका वेबसाइट दिया हुआ है, तो उसके बाद जो आप यूआरएल को कॉपी किया तो वहाँ से अपना वेबसाइट का नेम को काट दीजिए। यहाँ पे क्या रखना है आपको, सिर्फ sitemap underscore indexing dot X M L. उसके बाद आप सबमिट करिए।
तो यहाँ पे देखिए गॉट it, तो ये जो है सबमिट हो चुका है। उसके बाद आप एक चीज़ देखिए, यहाँ पे फिर से ये जो जीरो आ रहा है तो जीरो बिल्कुल नहीं आना चाहिए और लास्ट रेट जो है थर्टी नहीं आना चाहिए। तो इसके बाद यहाँ पे हम लोग कैसे इसको सॉल्व करेंगे, जैसे कि जीरो आ रहा है तो जीरो बिल्कुल नहीं आना चाहिए इसको, तो इसको एक बार आप बैक कर दीजिए। बैक करने के बाद आप क्या करिए, दोबारा से आप अपने साइट मैप पेज में चले जाइए, जो पोस्ट वाला सेक्शन है उसे आप क्लिक करिए। यहाँ पे देखिए 56 URL है, तो इसे आप दोबारा से कॉपी करिए। कॉपी करने के बाद फिर से आप सर्च कंसोल में जाइए और वहाँ पे पेस्ट करिए और आपका जो वेबसाइट वाला है इसे काट देता हूँ। यहाँ पे क्या होना चाहिए, आपका वेबसाइट का name slash post underscore sitemap dot X M L, उसके बाद आप सबमिट करिए फिर से। तो इसे ओके कर दिया। यहाँ पे देख लीजिए 56 URL जो है यहाँ पे आ चुका है। ठीक उसी तरह आपको क्या करना है, इसे फिर से बैक करिए अपने वेबसाइट में जाके, आप ये पेजेस सेक्शन को आप ले लीजिए, पेजेस वाले को भी लेके ठीक उसी तरह आप दोबारा से सबमिट करिए वहाँ पे साइट मैप में। तो ये भी सबमिट हो गया और 8 यहाँ पे दिखा रहा है, मतलब 8 पेजेस मेरा साइट में क्रिएट है। ठीक उसी तरह आपको क्या करना है, वेब स्टोरी वाला भी ले लेना है। वेब स्टोरी का भी लिंक आप इतना कॉपी करिए, कॉपी करने के बाद साइट मैप सेक्शन में जाकर फिर से वहाँ पेस्ट करिए। तो वेब स्टोरी का भी देखिए 129 वेब स्टोरी जो है यहाँ पे आ चुका है सक्सेसफुली। सो यहाँ पे देख लीजिए कि ये है, ये जो है कंप्लीट यहाँ पे सबमिट हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए ये वाला जो साइट मैप है अभी जीरो दिखा रहा है, पर ये अभी अपडेट होने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। और बाकी यहाँ पे देखिए आपका पोस्ट का स्टोरी का साइट मैप आ चुका है, पोस्ट का आ चुका है और हाँ पोस्ट का स्टोरी वेब स्टोरी सबका यहाँ पे साइट मैप आ चुका है। तो उसके बाद आपको क्या करना है, वेबसाइट में देखिए एच टी पी है, यहाँ पे देख लीजिए कि यहाँ कोई एरर है या नहीं। तो यहाँ पे देखिए नो एरर, मतलब यहाँ पे कोई भी एरर नहीं है, सही है। मोबाइल यूजेबिलिटी चेक करिए, वहाँ भी कोई एरर नहीं है। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पे ये सब में पेज एक्सपीरियंस ये सब में कोई भी एरर नहीं है। सो, उसके बाद आपको क्या करना है, अगेन आपका जो URL इंडेक्स नहीं हो रहा था उस URL को आपको क्या करना है, अगेन यहाँ पे सबमिट करना है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे रिक्वेस्ट इंडेक्स में जाके अगेन उसे सबमिट कर दीजिए। तो ये जो है अगेन सबमिट हो गया। लाइव टेस्ट करके भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए URL इंस्पेक्शन भी लाइव टेस्ट में सही है। यहाँ तो यहाँ पे देखिए मोबाइल यूजेबिलिटी और AMP ये जो है हमेशा ग्रीन रहना चाहिए हर एक पोस्ट का, हर एक वेब स्टोरी का, तब जाके पोस्ट भी रैंक होगा और वेब स्टोरी भी ट्रैफिक लाएगा, डिस्कवर उसमें ऑन होगा। अगर इसमें कोई एरर है तो आपको सॉल्व करना होगा। इसका एरर जो है आप थीम से रिलेटेड होता है, प्लगइन से रिलेटेड होता है, तो उन पर ही आपको काम करना पड़ेगा। तो इसके बाद और एक काम आप लोग कर लीजिएगा, जो आपका ये जो साइट मैप है, साइट मैप को ओपन करके आप इसे पूरा कॉपी कर लीजिए। साइट मैप वैलिड है या नहीं गूगल में, उसे आपको चेक करना है। तो आप यहाँ पे नॉर्मली गूगल डॉट कॉम टाइप करिए और यहाँ पे एक वेबसाइट मिलेगा साइट मैप वैलिडेटर, वो चेक करने के लिए। तो यहाँ पे आप इस वेबसाइट को खोल लीजिए।
यहाँ पे अपना लिंक को पेस्ट करिए। पेस्ट करने के बाद में आप वैलिडेट sitemap पे क्लिक करिए। यहाँ पे देखिए नो इशू डिटेक्टेड, ये ऑप्शन आना चाहिए। अगर यहाँ पे कोई इशू डिटेक्टेड है, आपका sitemap सही से जनरेट नहीं हुआ, तब जाके क्या करना है, आपको ये सब सारा काम करना पड़ेगा। तो उससे जो है आपका sitemap सही हो जाएगा। फिर भी कोई इशू आ रहा है तो आपको क्या करना होगा, रैंक मैथ जो प्लगइन है उसे अनइंस्टॉल करके दोबारा से इंस्टॉल करके दोबारा कॉन्फ़िगर करना होगा, तो उसमें आपका जो इशू है सॉल्व हो जाएगा। यूआरएल सबमिट करने के बाद भी अगर आपका जो है प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तब क्या करना है आपको, आप अगेन sitemap में आप चेक करिए क्या प्रॉब्लम जो है दोबारा आ चुका है। पर आपको पहले क्या करना है, यूआरएल सबमिट करने के बाद आपको 24 आवर्स वेट करना होगा कि वो यूआरएल इंडेक्सिंग हुआ या नहीं। अगर नहीं हुआ तो आप दोबारा से चेक करिएगा sitemap में कोई एरर आया या नहीं, ये वाला जो sitemap है ये यूआरएल यहाँ पे अपडेट हुआ या नहीं है। अगर नहीं हुआ तो आपको क्या करना है, दोबारा से आप अपना sitemap को आप चेक करिए। तो उसमें आपको क्या करना है, sitemap का जो लिंक है उस लिंक को कॉपी करिए, उस लिंक को आप यहाँ पे यूआरएल इंस्पेक्शन में आप चेक करिए कि जो है सर्च कंसोल उसको फेच कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का ऑप्शन यहाँ पे आएगा। तो ये बेसिकली सभी sitemap का ऐसे ही आता है, तो इसमें मुझे कुछ नहीं करना है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे ही रहने दीजिए। आप लाइव टेस्ट करिए, लाइव टेस्ट में आप देखिए क्या मैसेज आ रहा है। तो यहाँ पे URL is not available on Google, तो इससे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, ये सभी का आता है बेसिकली। तो यहाँ पे नीचे आप डाउन करिए, यहाँ पे देखिए पेज फेच, यहाँ पे लिखा है सक्सेसफुली, जबकि क्या हो रहा था could not fetch, मतलब सर्च कंसोल जो है आपके साइट को, sitemap का पेज को फेच नहीं कर पा रहा था। पर यहाँ पे क्या बता रहा है कि पेज फेच सक्सेसफुली, मतलब कि सर्च कंसोल आपके sitemap को फेच कर पा रहा है, वो बिल्कुल ओके है, कोई प्रॉब्लम नहीं है सर्च कंसोल की तरफ से। और उसके बाद भी अगर आपका एरर आ रहा है, इंडेक्सिंग नहीं हो रहा है, तो आप एक काम कर सकते हो, आप सबमिट एंड फीडबैक ऑप्शन में आप जा सकते हो। यहाँ पे स्क्रीनशॉट आप कैप्चर कर लीजिए और यहाँ पे एक फीडबैक मैसेज लिख के आप सबमिट कर सकते हो। तो उनके तरफ से जो है मेल आएगा, कुछ अगर इशू है तो वो बताएगा, या फिर कभी-कभी उन लोगों का भी बग्स चलता है तो हो सकता है उस कारण से नए नए वेबसाइट में ज़्यादातर इशू आता है, तो उस कारण से भी जो है साइट में मतलब पोस्ट पेजेस वगैरह इंडेक्सिंग होने में थोड़ा टाइम लगता है। तो इस केस में आपको थोड़ा वेट करना होगा, पर आप काम जो है कंटिन्यू करते रहो तो ये हो जाएगा। सो ये प्रॉब्लम जो है ज़्यादातर जो है नए वेबसाइट में काफ़ी देखने को मिलता है कि शुरुआत में क्या होता है 10 12 15 पोस्ट तक जो है वो अच्छे से इंडेक्सिंग हो रहा है, सबमिट हो रहा है। उसके बाद जो है कुछ समय मतलब कुछ दिनों के लिए जो है सर्च कंसोल उसे बंद कर देता है, मतलब इंडेक्सिंग होना मुश्किल होता है। तो 10-15 दिन ऐसा कुछ ब्लॉक रहता है, उसके बाद दोबारा से फिर खुलता है, वो देखता है कि आप मतलब कंटिन्यू पोस्ट वगैरह डाल रहे हो या नहीं, तो जैसे ही आप डालते रहेंगे तो वो दोबारा से खुल जाएगा। तो ऐसा मतलब मेरे साथ भी हुआ और भी बहुत लोगों का गया कि 10-15 पोस्ट डाला, उसके बाद जो है नेक्स्ट 10-15 पोस्ट तक जो है बिल्कुल इंडेक्सिंग नहीं हो रहा था। तो उस केस में क्या हो गया कि यही फॉर्मूला हम लोग को अप्लाई करना है। और उसके बाद क्या है गूगल एपीआई, एपीआई में आप क्विक इंडेक्सिंग सबमिट कर सकते हो, जितने भी यूआरएल है उनको आप जाके एपीआई सेटिंग में जाइए, जैसे इंस्टेंट इंडेक्सिंग, तो यहाँ पे सारे के सारे जितने भी पोस्ट है सारे पोस्ट का आप एपीआई यहाँ पे सबमिट करके सेंड टू एपीआई कर दीजिए, तो उससे भी बहुत जो सॉल्यूशन मिला है। और लगभग थर्टी फोर्टी पोस्ट के बाद जो है ये सॉल्यूशन जो है ख़त्म, मतलब प्रॉब्लम जो है ख़त्म हो जाता है और इंडेक्सिंग सभी पोस्ट का मतलब दो से तीन घंटे में इंडेक्सिंग भी हो जा होना शुरू हो जाता है। और अभी आपका नया नया वेबसाइट है तो आपको क्या करना है कि साइट मैप का जो पोस्ट सेक्शन है, पोस्ट सेक्शन में जितने भी लिंक्स दिख रहे हैं तो सारे लिंक्स को एक एक करके आपको कॉपी करके यहाँ पे यूआरएल आप चेक करना है। तो अगर चालीस पचास आपने डाला है तो आप एडसेंस में अप्लाई करने से पहले सारे लिंक को चेक करो कि सबके सब वैलिडेट है या नहीं, इंडेक्स्ड है या नहीं प्रॉपरली, तब जाके आप एडसेंस में अप्लाई करो। अदरवाइज क्या होगा, एडसेंस आपका बार बार रिजेक्ट होते रहेगा। क्यों नया जो साइट अप्लाई करता है एडसेंस पे उन लोगों का मैक्सिमम कारण नहीं होता है लो वैल्यू कंटेंट। उसका मेन रीज़न यही है कि आपका जो साइट में जो मतलब पोस्ट वगैरह जो है इंडेक्स नहीं हो रहा प्रॉपरली। तो पहले सारे पोस्ट को इंडेक्स कराओ, जब सभी का सभी ग्रीन रहेगा वहाँ पे दिखेगा सब इंडेक्स है गूगल में शो हो रहा है, तब जाके जो है आप एडसेंस के लिए अप्लाई करो। तो दोस्तों Video में बस इतना ही था। उम्मीद है कि आपको Video अच्छा से समझ में आया होगा। Video अच्छा लगा तो Video को Like करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और कोई भी क्वेश्चन है तो आप इंस्टा में मुझे पूछ सकते हो। साथ ही दोस्तों मैं जब भी लाइव आता हूँ तो उससे पहले आप लोग को बता दिया करूँगा, तो उस लाइव सेशन को आप अटेंड करो और लाइव सेशन में जो भी आपका क्वेरी है, क्वेश्चन है, उसे आप कमेंट कर सकते हो। मैं उस पर भी Video भी बनाऊंगा और लाइव सेशन में भी उसका आंसर दूंगा। तो दोस्तों Video में इतना ही था, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।
So now I gotta say goodbye.